बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome welcome back to my channel. तो आज आप देख रहे हैं desi foods inspiration में देगी चिकन मुर्ग कोरमा। इसका जो है बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर होता है और ये एक डिफरेंट तरीका है। इसके लिए मैंने चिकन ली है एक किलो और इसको जो लेग के पीसेस है ना उनको हमने इस तरह से इधर कट लगा देना है। इससे जो है चिकन की एक तो लुक अच्छी आती है और जब हम इसकी मैरिनेशन करते हैं या हम इसको पकाते हैं ना तो मसाला इसके अंदर तक जाता है और बहुत ही अच्छी सी इसके इसका टेस्ट आता है। तो चलें जी, इसको हम सबसे पहले मैरिनेशन कर लेंगे। इसकी मैरिनेशन के लिए मैंने नमक, मिर्चें और हल्दी डाली है। और जब चिकन को नमक लग जाता है ना तो इसका जो है जब हम इसको पकाते हैं ना तो ये बिल्कुल टेंडर होता है। दही डाल देंगे दो से तीन चम्मच और इसको अच्छी तरह से हाथों की मदद से मिक्स कर देंगे। जब हम इसको मिक्स करके रख देते हैं तो इसका जो सारा पानी वगैरह होता है और इसमें जो चिकन की सॉफ्टनेस आती है ना, जब आप निहारी खाते हैं या कोई भी देगी चिकन खाते हैं वो इसी तरह से बनाया हुआ होता है जिसका फ्लेवर हमें बहुत पसंद आता है। तो इसको रख देंगे तकरीबन 10 से 12 मिनट के लिए, जब तक कि हम इसकी ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए मैंने बारीक चॉप किए हुए प्याज डाले हैं, एक मीडियम साइज़ का, और अगर चाहें तो आप एक बड़े साइज़ का डाल सकते हैं। इसके लिए मसाले लिए हैं सिंपल से। इसके लिए मैंने लिए है लौंग, इलायची, सब्ज़, एक तेज़ पत्ता और बादियान के दो फूल, एक बड़ी इलायची, और इसके साथ ही बाकी के मसाले मैं पिसे हुए डालूँगी। तो इसके साथ ही मैंने टमाटरों का पेस्ट बना लेना है। तो इसमें हरी मिर्चें डाल दी हैं और अदरक लहसुन का इसमें मैंने पेस्ट डाल दिया है एक चम्मच। आप चाहें तो इसमें साबुत भी डाल सकते हैं। तो ये फ़्रेश कुटा हुआ था तो मैंने इसमें डाल दिया और थोड़ा सा इसमें दो से तीन टेबल स्पून पानी डाल के मिक्स कर लेंगे इसको और फ़ाइन सा इसका पेस्ट बना लेंगे। इसका पेस्ट बनाने का फ़ायदा यही होता है, जब हम ग्रेवी बनाते हैं या कौरमा बनाते हैं तब हमने जो है इसका जो ग्रेवी बनती है ना वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और क्रीमी सी होती है। तो प्याज को हमने इसी तरह से पकाना है, आप देख लें बिल्कुल गोल्डन ब्राउन करना है और ये गोल्डन ब्राउन होते हैं बिल्कुल हल्की आंच पे काफ़ी टाइम पकाने के बाद। तो नमक डाल देंगे इसमें हाफ़ टी स्पून और हाफ़ टी स्पून लाल मिर्चें डाली हैं और इसमें सूखा धनिया डाल देंगे एक चम्मच भर के। तो ये है ज़ीरा पाउडर, हल्दी और साथ ही में पिसा हुआ गरम मसाला डाला है हाफ़ टी स्पून या वन टीस्पून आप इसमें डाल सकते हैं। खाने वाला आधा चम्मच हम डाल रहे हैं वन टीस्पून। तो अगर फुल डालते ना वो टेबल स्पून हम उसे कहते हैं। थोड़ा सा मिक्स करने के बाद हमने वही जो मिक्सचर हमने टमाटर का डाला हुआ बनाया हुआ था वो डाल दिया है। अगर इसी इस पर आपके पास टमाटर अगर ना हो या आप नहीं डालना चाहते तो आप दही भी डाल सकते हैं, वो भी बहुत ही शानदार टेस्ट आता है। देग जो बनती है ना वो उसमें अक्सर ज़्यादातर दही डालते हैं, लेकिन टमाटरों का पेस्ट डाल देंगे ना ये बहुत ही अच्छा सा टेस्ट लेके आती है। इसको अच्छी तरह से हमने ग्रेवी को मिक्स कर देना है, दो से तीन मिनट के लिए पकाना है, यहाँ तक कि टमाटरों का पानी जो है अच्छी तरह से खुश्क हो जाए और टमाटरों की कच्ची स्मेल जो होती है ना वो बिल्कुल इसका कच्चा जायका नहीं होना चाहिए। और इसको तीन से चार मिनट जब हम पका लेंगे उसके बाद हमने जो चिकन मैरिनेट किया हुआ है वो हम डाल देंगे। चिकन को मैरिनेट किए हुए भी दस से बारह मिनट हो चुके हैं और इसी तरह से हमने इसको डाल के इसी ग्रेवी में अच्छी तरह से हमने इसको भून लेना है। चिकन की भुनाई बिल्कुल अच्छी तरह से करनी है। इससे जो है पानी जो लगा हुआ था सारा मसाले वाला वो भी हमने इसमें निकाल के कंघाल के डाल दी है और इसके बाद हमने इसकी तीन से चार मिनट भुनाई कर लेंगे और इसके बाद आपको दिखाते हैं कि इसकी क्या कंडीशन बनी थी। तो इसी दौरान अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और इसके साथ ही इसको अपनों के साथ लाजमी शेयर किया करें। ये देखें कंप्लीट वीडियो वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं ताकि आप इसको जो है स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें, देखें और जिस तरह से अगर कोई पहली बार भी कुकिंग कर रहा होता है उसको नहीं आती तो वो बिल्कुल सेम इसी तरह से सीख सकता है। तो ये नहीं कहते कि हम बिल्कुल शेफ़ हैं या हमने कोई शेफ़ की तरह कुछ पका रहे हैं, तो जैसे हम घर में बनाते हैं वही आप लोगों के साथ शेयर करते हैं ताकि आप भी इसको पसंद करें। या तो ये देखें जी, इस तरह से आप देखें ग्रेवी कितनी अच्छी सी पक चुकी है और मज़ीद हमने इसको पकाना है। और आप याद रखें इधर अभी तक ये इसमें जो हमने मैरिनेशन की थी चिकन की, उसका जो पानी निकला है अभी वही सूख रहा है और जो टमाटरों का हमने भुनाई की थी वो तो सूख चुका था। अभी ये देखें ये चिकन का पानी सूख रहा है, हमने अभी तक इसमें कोई भी पानी नहीं डाला। तो अच्छी तरह से इसकी भुनाई करनी है। इस इसकी इतनी शानदार सी खुशबू आ रही थी ना, जो हमने इसमें सिंपल से मसाले डाले हैं, पिसा हुआ गरम मसाला हमने डाला है और उसके अलावा हमने बड़ी इलायची नहीं डाली, इसमें एक बादियान का फूल, इलायची, लौंग और एक दालचीनी का पीस डाला है। तो आप चाहें तो साबुत खड़े मसाले डाल सकते हैं, लेकिन अगर पिसे हुए डालना चाहें तो आपकी मर्ज़ी है। लेकिन बादियान के फूल और ये जो दालचीनी का ये तेज़ पत्ता है ना, ये लाजमी डालें। पानी डाल के इसको अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आप देखें इसका साथ ही हमने इसको चेक करते रहना है ताकि हमें पता चले इसकी ग्रेवी ज़्यादा पतली ना रह जाए या ना गाढ़ी रह जाए। तो साथ ही साथ इसको हिलाते रहेंगे और आप देख सकते हैं किस तरह से बॉयल हो रहा है। पानी डालने से ये है कि इसका एक तो चिकन अच्छे से टेंडर हो जाएगा, गल जाएगा और दूसरा जो है ग्रेवी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर आप इसको ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो ज़ाहिर मसाले आप उसी के अकॉर्डिंग डालेंगे। तो मैंने इसको एक किलो में बनाया है और एक किलो की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की है। हरा धनिया डाल देंगे और इसको हल्की आंच पे मिक्स कर देंगे ताकि इसके ऊपर जो है तरी निकल आए। ढक्कन लगा देंगे और इसको कवर लगा देंगे और थोड़ी देर पाँच मिनट के लिए इसको बिल्कुल ज़ीरो आंच पे रखेंगे और इसकी जो ऊपर वाली तरी है ना वो ऊपर आ जाएगी, बिल्कुल शानदार सी लुक आएगी। तो मिलते हैं ये देखें कितना ही शानदार सा हमारा चिकन कौरमा तैयार हो चुका है। आप ग्रेवी की थिकनेस ज़्यादा रखना चाहें, गाढ़ा रखना चाहें या पतला रखना चाहें, ग्रेवी आपकी मर्ज़ी है। तो मैंने इसको ऐसे ही रखा है, बहुत ही शानदार था, इसकी खुशबू पूरे मोहल्ले में फैल गई थी। तो आप भी इस तरह से बनाएं, इंजॉय करें। सर्दियों का मौसम है, दिल करता है कोई अच्छी सी चीज़ खाने को, तो ये एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। इसको आप डिनर में बना सकते हैं, लंच टाइम में आप इसको बना सकते हैं। तो बहुत ही मज़ा आएगा, खाने वाले बहुत पसंद करेंगे। और उम्मीद करती हूँ कि आपको भी मेरी वीडियो बहुत पसंद आई होगी। आप देखें चिकन कितना अच्छे से टेंडर हो चुका है और बिल्कुल जूसी और सॉफ्ट सी इसकी बोटियाँ थी। तो मिलते हैं किसी अच्छी सी नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।